बड़े ही मन से संचालन कर रही है संचाली का महोद है न जाने क्या-क्या मेरे बारे में कह गई और मैं किसी का बकाया नहीं रखता लेकिन कर्ज चुकाने से पहले मैं आप से जोना चाहता हूँ हाँ भाई साथ कीज लीजे पास उसके भी कैमरा होगा पास उसके भी कैमरा होगा सीन कुछ खास ले रहा होगा यह यहाँ खीच रहे है भोटू घर कोई और खीचता होगा मैं सबसे पहले जुड़ना चाहता हूँ यह बनारस है बनारस वालों को काशी वालों को बोलने से पहले थोड़ा सा समझ लेना चाहिए था इसलिए यह काशी वाले बहुत कुछ समझते हैं देखिए चार पंती हाजिर कर रहा हूँ और खुद बखुद यह लोग समझ जाएंगे जी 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 आजिर कर रहा हूँ बिलकुल बहाँ यह काशी वाले ही समझेंगे यह सूपरफास्ट गाड़ी है बड़े ही मन से चलती है यह पैसेंजर है पैसेंजर मौ भंजन से चलती है। तुम इसकी दोल मत पूछो मियार अफ्तार मत पूछो यह अच्छा लग रहा हो तो एक बार जोड़दार ताली बजाएं आगे बहुता है इन्हों ने कहा तंकवादी यहां राकेश तुफान जी उपस्ते थे सियो सदर यदि आपने इससे ज्यादा बोला तो वो आ सकते हैं और अब मैं उन्हें कैसे बताऊंगी कि आप कैसे लग रहे हैं अभी जैसा मैंने समझा वैसी उन्हों ने सब्सक्राइब कुछ ऐसे लोग हैं नामर्द को भी मर्द कहते हैं यह बिचु को मसिया साफ को हम दर्द कहते हैं ये पिठ्चू को मसीः साफ को हमदर्द कहते हैं यहां जो अमनों मिलत और वफादारी से रहते हैं उन्हें ये तंग नजर हर वक्त देसाजर्द कहते हैं वाँ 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 य olur आपकी आपकी इजासद हो एक्षू पर मुझे भी कुछ है त्वं मजलित home नाफ अमजने लगते हैं बेसे तक वित्त होकर बेइव किस्ता आप समझने लगते हैं जरा बड़े हो बच्चे खुद को बाप समझने लगते हैं और एक दो चीटी जिनकी अंबर राह छोड़ कर निकल गई वही केचुए खुद को अक्सर साब समझने लगते हैं मेरा मन है कि आपकी शायरी यहां तक पहुंचें बहुत शांदार लोग सुन रहे हैं बहुत मन से पहले एक बार मीर घाट प्रोग्राम में मिली थी मैंने कोई आतंक नहीं किया था भाई साब ना जाने क्यों इस बार यहोंने आतंकी बना दिया पहले जैसी बहार अभी है पहले जैसी बहार अभी है दिखराएं भाई साब आप तो आपके लिए पहले चार बंकी उसके बार यह पड़ेंगे कि जवानी हाई करती है बुढ़ापा हाई करता है जवानी हाई करती है बुढ़ापा हाई करता है ऐसे में फची मच्छी निटल जाए तो खलता है नडालो यू खलल, पारी तो पूरी खेल लेने दो, बुढ़ापे में बड़ी मुश्किल से प्यारे मून बनता है बुढ़ापे में बड़ी मुश्किल से प्यारे मून बनता है बहुत बढ़ी बहुत शांदार बात कर रहे हैं अब और और सुना दीजिए जो सुना रहे थे उसके बाद कुछ अच्छा होने लग जाए अच्छा जो ये कह रही है वही सुना देते हैं कि पहले जैसी बहार अभी है वो चमक वो निखार अभी है कुछ भी बड़ला नहीं खुदा की कदम आशिकों की कदार मैं मैं पूरे सम्मांसे आपका अभिवादन करती हूँ और इस मंझ से नमन पहुंचाती हूँ और एक चोटी सी बात कहके आपको शैरी के लिए आंत्रन देती हूँ कहते हूँ कि जैसा तन दिख रहा वैसा मन-द जैसा न डिख रहा वैसा मन कीजिए ऐसा वैसा न कोई जतन कीजिए और तीर्थ के दौर में प्रेम करते नहीं ये उमर है भजन की भजन कीजिए आप भजन जैसा कुछ सुनाएं लोग सुनना चाह रहे हैं ये एक आशी है यहां पीपी के काम जला लेते देखे फिर उन्होंने छेडा ना जाने क्या यार नेरा फरम में अभी है आदे निये मैं एक बात बता दू आप मेरे पिता तुले हैं और बेटियां जब छेड़ती हैं नहीं मैं बिल्कुल सही बता रही हूँ तो एक बार जोड़ दर ताली बजा दो अदिये नहीं मैं तो बता रही थी कि मैं वाकरी छेड़ रही थी और पेटियां जब छेड़ती हैं पता बहुत अच्छी शायरी करते हैं यहीं माहौल में चाहते हूं आप लोगों को सुनने के लिए उनको भी मौका मिलना चाहिए कुछ दुचार मुक्तक और हाजितना चाहता हूं फड़ा सा माहौल दे दिए कि न छेड़ मुझे को कि न छेड़ मुझे को आई हुसन इस दम अभी तबियती ठकी हुई है न छेड़ मुझे को आई हुसन इस दम अभी तबियती ठकी हुई है अदब नवाजी है मेरी आदत अदब नवाजी है मेरी आदत कमर इसी से जुखी हुई न जाने क्यूं न जा अभी तो बूढ़ा नहीं हुँ सुन ले जवाँ अभी तो बूढ़ा नहीं हुँ सुन ले यकी ना आए तो आज माले अभी तो बिल्कुल जवान हुँ मैं ये दाड़ी धूप में पकी हुई मैं तो जो पढ़ना चाहता हूँ वह हाजिर कर रहा हूं कि जिस मकसद के लिए मंज सजाया गया अगर वह न पढ़ा जाए और कितनी कुर्बानिया देश के लोगों ने दी है देश को आजादी दिलाने में गड़तंत्र बना देखिये हाजिर करना चाहता हूँ यम यम जमूरियत है और काशी धरती से कि आओ एक जश्र मुहबत का मनाया जाए आओ एक जश्र मुहबत का मनाया जाए जो है मकसूद मुहबत बत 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 जमाने को सिखाया जाए और आज के दिन मैं वहादिर करना चाहता हूँ कि तीर लिखना कमान तुम लिखना तीर लिखना कमान तुम लिखना तीर लिखना कमान तुम लिखना चाहे सारा जहान तुम लिखना स्वर्ग लिखने की बात गर आए तो सिर्फ हिंदोस्तान तो सिर्फ हिंदोस्तान तुम लिखना और एक मुक तक और हाजिर करना चाहता हूं इसलिए करना चाहता हूं कि ये पूरा इलागा इधर का हमारे पडोसी फ्रांज से बसा हुआ है मैं हाजर कर रहा हूँ के तीर कभी कटार कभी है हिंद वालों में धार कभी है पाक वालों तुझे मिटाने को सिर्फ अबिहार कभी है सिर्फ अपना बिहार काफी है इसलिए कहना चाहता हूँ के सुनो पाकिस्टानी हूँ मैं तो नाम भी नहीं लेना चाहता है अमबर ये तो अपना एक कुट्ता पाल रखे हुए है अपनी देजवक्ति जब कोई मामला गरम होता है तो दो लाट लाट लेगे हाँ मैं हाजिर कर रहा हूं बहराल कोई बात नहीं आपका अगर सफुराल है तो हमारा भी है समझ गया तो परपजा जाए नहीं सब्सक्राइब पाकिस्तानियों सुनो सलीम जी ससुराल है से कोई फरक नहीं पढ़ता आप तो यह बताएं या इस्जट कितनी है क्या किया जाए यह बीज बीज पे छेड़ेंगी यह मैं वहीं आ जाओंगा लेकिन मैं जो चाहिता हूं वहाजिर कर रहा हूं सुनें कि मुखबत हो ऐए पाकिस्तानियों सुनो मुखबत हो तो हम लेकर गले का हार बैटे हैं यह मुंतक पे ताली उस पार तक पहुचनी चाहिए ताकि वो देहसत में क्या कर दे कहा जाता है उस पार वाला बजा दीजिए एक बर हजिर कर रहा हूं कि मुखबत हो तो हम लेकर गले का हार बैटे हैं नहो उल्फत तो फिर जूता लिए तयार आरा तक पहुचनी तबाही या शुकूं जो चाहते हो मुंतकत कर लो सभी से हम निपटने का लिए हैं यार बैटे हैं और एक बिक तक आखिर पढ़ना चाहता हूं कि अमिस्दा जी जिस प्रांद में 15 दिन 20 दिन पहले चले जाएं और उसके बाद वहां चुनाओ करा दीजिए रिजल्ट जो आता है आप सभी को मालूम है मैं हाजित कर रहा हूं अगर सच कहे गया हूं तो थोड़ा होसला बढ़ा दीजिएगा एसास दिलाइएगा कि बनारत का भी कोई कमजोर नहीं था कि बनारत मस्वरे पर गर मेरे तयार हो जाएख तो ये मुम्किन नहीं क dibujr मेरे तयार हो जाएख धिए आपका सख्याल है हुकूमत मश्वरे पर गर मेरे तयार हो जाए तो ये मुम्किन नहीं कश्वीर में फिर्रार हो जाए चले जाए अमिस्था पाक में कुछ रोज की खातिर यकीनन पाक में भी भाजपा सरकार हो जाए यकीनन पाक में भी बहुत बढ़िया वंस्मोर हो रही है एक बार और पता दू हाजिर कर रहा हूं हाजिर कर रहा हूं क्या पता आज कि आपके इस वंस्मोर के बाद पाक में वाकई तैयार ही हो जाए सरका स्वागत है बात में इनकी स्कडर्दम है जितनी तारीफ परेवो पूसिया लादेंटिक नहीं सकता इनका हर लबज आईटम है वह वंस्मोर हुई थी मैं तो याद दिला रहा हूं कि हुकूमत मच्वरे बर्गर मेरे तैयार हो जाए तो यह मुंकिन नहीं कश्मीर में फिर रार हो जाए चले जाएए अमिस्टा पाक में पुछ रोज की सातिर यकीन पाक में भी भाचपा सरकार हो जाए लेकिन जाते जाते चार पंकि मैं पढ़ना चाहता हूं ठीक है मुझे आप जो भी कहले लाजें कहलें आतंगवादी कहलें लेकिन एक वैगान के तौर पे जो आज ये मंज सजाया गया है ये गड़तंतर है जम्हुरियत क्या तेवार है हाजिर करना चाहता हूँ चार पंदर भाई कि दिमाग हो कहीं पर दिल वतन के साथ रहे इस मुक्त के तौर प्याइग कर दियेगा अच्छा है बाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबा के साथ रहे हरे एक सास इसी अन्यमन के साथ रहे मेरे लिए यही जन्नत से कम नहीं होगा मरू मैं जब भी तिरंगा कफन के साथ रहे